जी बट्टे लिथियम असें ओह् तो कोई पता नहीं कुत्थै ऐ।
हाँ बट्टे ही है लिथियम थोड़ी है। हाँ। वो पता नहीं केह्ड़े साइंटिस्ट आए उ'नें आखेआ लिथियम साढ़े आस्तै ते बट्टे है।
हाँ लिथियम साढ़े वास्ते अज्ज बी बट्टे गै न।
स्हेई गल्ल है।
लेकिन थोह्ड़ा डर पाई दे असेंगी।
पर डर है।
डर पाई दे कि इत्थै पक्का ऐ।
हाँ।
ठीक है नी? इत्थै पक्का कुछ ना कुछ मैंह्गी चीज़ है।
हाँ।
और उस मैंह्गी चीज़ सरकार ने कड्ढनी और कड्ढने वास्ते असें लोकें गी जुआड़ना।
जगह है जहाँ से लिथियम का सैंपल जो है वो लिया गया था, ये आप सर्कल करके देख रहे होंगे।
एह्।
और ये एक गहरा खड्डा जो है वो भी यहाँ पर है, जो कि बहुत ही ज़्यादा गहरा है। मैं आपको अगर फेंक के बताऊँ तो आपको पानी की आवाज़ आएगी, जैसे बारिश का पानी इसके अंदर जमा हो गया, सुनिएगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा गहरा खड्डा है। तो यहाँ से जो है लिथियम का सैंपल लिया गया। तो ऐसी सौ
अग्गें कोई Percentage देङन जां नुहाड़े च किश करङन।
Percentage इक्विटी चाहिए सलाल गांव के लोगों को, ठीक है?
और क्या है?
हाँ
कोई चार पीढ़ियां अग्गें चलग कम्म।
सही बात है।
हाँ।
यहाँ से अगर लिथियम लोगे तो Percentage चाहिए।
Percentage चाहिए।
बट्टे बुट्टे मारते थे एक दूसरे,
हम क्या पार्टी हाँ बट्टे बट्टे मारते थे एक दूसरे को। इसी से डंगे डुंगे चलाएंगे, आपने भी देखे होंगे इधर आगे रास्ते में सब कुछ ही।
बाद में पता चला तो लिथियम है।
बाद में पता चला लिथियम है, ये तो सोने से भी ऊपर है, हमें बाद में पता चला।
ये है भाई साहब लिथियम। हाँ, ये जो आप पत्थर मेरे सामने देख रहे हो, ये पत्थर नहीं है, ये लिथियम है। चौरानवे हजार रुपये किलो है, तो तुंदे कोल कम से कम मतलब किन्ना होना?
मेरे होनी दो चार सौ गड्डी।
दो चार सौ गड्डी?
हाँ।
तुस ते करोड़पति हो अंकल। <laughs> मार के।
जाना।
सरकार ने वैसा कुछ कहा नहीं अभी, ऐसे कोई डरने को, कोई अफवाह पे यकीन ना करे।
नहीं ऐसी कोई हाँ ऐसी कोई टेंशन नहीं है, उनकी कोई गाइडलाइन नहीं है।
हाँ बिल्कुल। 9 फरवरी को मिनिस्ट्री ऑफ माइंस ने क्लेम किया कि रियासी के सलाल गांव में 5.9 मिलियन टन का लिथियम है, जो कि पूरे हिंदुस्तान के लिए एक तोहफा था। और मैं उसी सलाल गांव में हूं अभी, और ये आप ठीक मेरे सामने नीचे देख रहे होंगे तो ये वही जगह है जहां से लिथियम का सैंपल जो है वो लिया गया था। ये आप सर्कल करके देख रहे होंगे, और ये एक गहरा खड्डा जो है वो भी यहाँ पर है, जो कि बहुत ही ज़्यादा गहरा है। मैं आपको अगर फेंक के बताऊँ तो आपको पानी की आवाज़ आएगी, जैसे बारिश का पानी इसके अंदर जमा हो गया, सुनिएगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा गहरा खड्डा है। तो यहाँ से जो है लिथियम का सैंपल लिया गया। तो ऐसी सौ और जगह थी जहाँ से पूरे सलाल गांव में लिथियम का सैंपल लिया गया। यहाँ पर कुछ लिखा भी हुआ है जो कि मैं शायद से अच्छे से पढ़ नहीं पाऊंगा, पी आर जी एच वन, जो कि कुछ कोड वर्ड ज़रूर होगा। और ये है भाई साहब लिथियम। हाँ, ये जो आप पत्थर मेरे सामने देख रहे हो, ये पत्थर नहीं है, ये लिथियम है, जो कि रियासी के गांव पता नहीं कितने सालों से ऐसे ही मतलब यूज़ करते होंगे, सोचा पत्थर है क्या, पर ये लिथियम है जो कि बहुत ही ज़्यादा हिंदुस्तान के काम आएगा भाई साहब। और आज हम सलाल गांव में तो आ ही गए हैं, तो चलिए फिर आज सलाल के गांव के लोगों से पूछते हैं, भाई लिथियम उनके गांव में निकला है, अब उनको क्या लगता है ये सही हुआ है, अब उनको खुशी है या थोड़ा सा गम है, क्योंकि भाई लाइमलाइट में तो सलाल गांव आ गया, पूरे हिंदुस्तान में आ गया। तो चलिए आइए सलाल के गांव वालों से मिलते हैं। देखिए खुशी दी गल है, केह् गल्ल है?
निकला तो। हाँ, बात खुशी है, अभी बाद में निकाल देंगे तो फिर दुखी भी होगा।
<laughs> क्यों
हाँ, निकाल देंगे तो मुश्किल होएगा आगे मकान बनाना, रहना सह, रहना सहना ऐसा थोड़ी रहन सहन।
रहना सोना किधर?
हाँ,
अच्छा नहीं, आपको पता था पहले, जब मतलब पहले तो आपके लिए बट्टे होते होंगे ना, लिथियम थोड़ी था ये।
नहीं बट बट्टे तो थे, मगर पहले ऐसा भी था कि ना, कुछ पहले मैग्नेसाइट वाले भी आए थे ना इधर, उन्होंने देखा था, पहले भी आई थी कंपनी,
हाँ हाँ हाँ, तो उन्होंने कुछ बोला है क्या ये?
वो ले लिया था उन्होंने माल थोड़ा।
आपके पास कितना लिथियम पड़ा हुआ है?
अभी तो पता नहीं कितना है।
<laughs> फिर भी है अमीर हो आप मतलब है लिथियम पड़ा हुआ आपके पास।
वो तो वो तो वो ही देखेंगे कितना है। नहीं नहीं।
नहीं?
अभी अभी कोई पता नहीं है कितना है।
हम बैठे लिथियम के ऊपर हैं अभी।
हाँ, अंकल से बात करते हैं। हाँ अंकल क्या खाने?
मैं कहा हम बैठे ही उधर हैं उनके ऊपर ही तो बैठे हैं अभी।
लिथियम के ऊपर बैठे हुए डैल है यार मज़ाक थोड़ी है रियासी वालों की अभी।
और और क्या है?
हाँ तो आपके पास भी बड़ा लिथियम बड़ा होगा।
हाँ बहुत लिथियम है इधर से चनाब तक तो लिथियम है दो किलोमीटर पूरा।
लिथियम ही लिथियम है। नहीं तुसें पता पहले कि मतलब लिथियम लुथियम तुंदे आस्तै ते बट्टे ही होने।
लिथियम ही है। बट्टे पैह्लें आखदे लोहा शोहा है ते हून आई गेआ आखा दे हून लिथियम आई गेआ।
केह् हा लोहा?
लोहा दा पैह्लें आखदे ते हून आखा दे लिथियम आई गेआ।
हाँ फिर? हैं ते जद पता लग्गेआ लिथियम है ते फिर तुंदे
हम्म। आखा दे हून चरानुए ज्हार रपेआ किलो एह् किलो
चरानवे ज्हार रपेऽ किलो। ओ भ्रावा फिर इस एह्दी एह्दे
पैह्लें पैह्लें आखदे बीह् रपेऽ किलो जा।
पैह्ले बीह् रपेऽ ते रेट डायरैक्ट चरानवे ज्हार रपेऽ।
चरानुए ज्हार रपेआ किलो ऐ हून।
भ्रावा नहीं चरानवे ज्हार रपेऽ किलो ऐ ते तुंदे कोल कम से कम मतलब किन्ना होना?
मेरे होनी दो चार सौ गड्डी।
दो चार सौ गड्डी?
हाँ।
तुस ते करोड़पति हो अंकल। <laughs> मुबारक मुबारक आपको मिलता है करोड़ रुपया।
और क्या और क्या।
नहीं मतलब ऐ मतलब कि रियासी दे लोकें गी सलाल ग्रां दे लोकें गी केह् मतलब एक्सपैक्टेशन है कि कोई पैसा लब्भगा या कोई केह् एक्सपैक्टेशन की है?
एह् है कि कोई हून अग्गें रौह्ने गित्तै जगह दिक्खना पौनी पैह्लें। हां रौह्ने बौह्ना कोई जुगाड़ देङन अग्गें कोई फैसिलिटी
हाँ बोलना अगर हाँ बोला अगर करोड़ रुपया देई ओड़गे ते कोई चक्कर नहीं करी बी ओड़गे शिफ्ट।
नहीं फैसिलिटी कोई अच्छी देङन अग्गें कोई Percentage देङन जां नुहाड़े च किश करङन।
हाँ। Percentage इक्विटी चाहिए सलाल गाँव के लोगों को ठीक है?
और क्या है कोई चार पीढ़ियाँ अग्गें चलग कम्म हाँ।
हाँ। सही बात है। यहाँ से अगर लिथियम लोगे तो Percentage चाहिए। अंकल शार्क टैंक तो नहीं देख रहे आप?
Percentage चाहिए और क्या। नहीं नहीं नहीं।
<laughs> सही बात है यार लेकिन हाँ बढ़िया बात है ना कुछ तो चाहिए।
नहीं नहीं वो तो कुछ ना कुछ चाहिए ना।
हाँ,
पीछे वाले जो पीढ़ी आएगी तो उसको भी कुछ चाहिए हाँ नहीं तो इधर से उठा के नहीं तो ज़मीन तो रहेगी तो चलता रहेगा काम हाँ।
उसको भी तो कुछ चाहिए सही बात है। ऐसे थोड़ी होगा। सही गल है चलो।
वो तो कई पीढ़ियाँ सौ पीढ़ियाँ खा गई हाँ।
हाँ।
<laughs> दस पीढ़ियों के आगे भी जुगाड़ चाहिए ना।
<laughs> दस पीढ़ियों का आगे जुगाड़। अंकल ज़्यादा दू, ज़्यादा दूर की नहीं सोच रहे आप?
और क्या Percentage देंगे? <laughs> नहीं नहीं ज़्यादा नहीं है दस पीढ़ियाँ तो क्या हाँ क्या है?
दस पीढ़ी ज़्यादा थोड़ी। एक कितना एक हज़ार साल। अब ज़्यादा नहीं है।
बस ज़्यादा ज़्यादा इतना चाहिए जाए।
चलो ठीक है अंकल जी। मैं लिथियम निकली आपके गाँव में।
हाँ निकला है सर।
तो कब निकला है?
आ, निकला तो अभी नौ फरवरी को।
था पहले से।
था पहले से था हमें नहीं पता था ये लिथियम है।
हाँ।
हम तो ऐसे पहाड़ हैं जो ऐसे ही है चलते फिरते हम क्या पहाड़ यहाँ बट्टे बट्टे मारते एक दूसरे को।
बट्टे बुट्टे मारते थे एक दूसरे।
इसी से डंगे डुंगे चलाएँगे आपने भी देखे होंगे इधर आगे रास्ते में सब कुछ ही।
बाद में पता चला तो लिथियम है।
बाद में पता चला लिथियम है ये तो सोने से भी ऊपर है हमें बाद में पता चला।
<laughs> तो अब इसकी कीमत थोड़ी सी समझ आ रही है अब देखभाल हो रही है अभी बट्टे समझ गए।
बिल नहीं अभी तो अभी कीमत तो हमें पता चल गई इसकी हम इसको ना बाहर लेने नहीं दे रहे हैं अभी।
अभी अच्छा।
हाँ अभी हम बोल रहे हैं कि कोई ना ट्रक वाले आते हैं वो ले जाते हैं हम उसको लेने नहीं देते अब।
हाँ, ना अब नहीं पुत्र अब पता लग गया मैं बट्टा नहीं है ये।
हमें पता है आप महँगी चीज़ है। पहले ले लेते थे पहले इधर से हर जगह जाता था कोई चक्कर नहीं था।
हाँ
अभी एक दिन बंदा आया था बोलते ये है लेते मैंने बोला हाँ बोलता रजौरी में ले जाऊँ।
हाँ
मैंने बोला एक छोटा सा ले लो ज़्यादा बड़ा नहीं ज़्यादा नहीं क्योंकि महँगी चीज़ ले लोगे आप इतनी महँगी।
हाँ ना हाँ ज़्यादा नहीं हाँ। सही बात है हमारे गाँव की चीज़ हमारे इधर निकली है ऐसे कैसे दे देंगे?
हमारे गाँव की चीज़ हम नहीं देंगे किसी को। हाँ हाँ।
सही बात है।
अभी गवर्नमेंट बोल रही है लेना है लेकिन उसका बड़ा अमाउंट देना पड़ेगा।
गवर्नमेंट को भी देना पड़ा तुम भी जाओ।
गवर्नमेंट को भी।
तो फिर अभी टेक्नोलॉजी नहीं ना हमारे इंडिया में तो बाहर से आएगी टीम करेंगे जो भी है।
नहीं नहीं। तो ये सलाल के गाँव के लोग खुश है?
बिल्कुल खुश भी हैं दुखी भी हैं।
अंकल लिथियम निकली तुंदे ग्रां फिर?
हाँ लिथियम निकली है सर बड़ी खुशी दी गल्ल ऐ।
हैं? हैं?
हाँ, खुशी दी गल्ल बी ऐ थोह्ड़ा सा असेंगी एह्दे च थोह्ड़ी चिंता दा बी है कि चिंता एह्दी है कि लोक साढ़े जेह्की है कि मतलब साढ़े जेह्के बजुर्ग हे साढ़े दादा परदादा इत्थै ही उं'दी जन्मभूमि ही।
चिंता कैह्ली? चिंता केह्ड़ी चिंता? हाँ। ते इद्धर ही रस्से बस्से हाँ।
हाँ इत्थै ही रस्से बस्से केईं पीढ़ियाँ बचैरियाँ मरी गेइयाँ केईं अग्गें जे।
हाँ। हाँ। ते हून केह् आखा दे रिहैबिलिटेशन शायद होए।
हून केह् पता कोई पता निं गौरमैंट दी अजें कोई गाइडलाइन निं आई कि कुद्धर माइग्रेशन करनी जां इद्धर ही।
हाँ। हाँ तुस खुश भी हो पर चिंता भी है कि किधर हाँ।
हाँ चिंता है कि थोह्ड़ी हाँ बस।
आगे पीछे नहीं जाना पवे। हाँ।
बाकी बाकी खुश है चलो ठीक ऐ।
बाकी तो खुशी है कि सलाल ग्रां दा नांऽ पूरे हिंदुस्तान च है।
हाँ रोजगार भी मिलग ऐसी कोई गल्ल निं ऐ।
हाँ। हम्म हम्म।
मगर इ'यै थोह्ड़ा जेहा कि लोकें केइयें चिंता बी है कि भाई कुद्धर जाना ऐ।
नहीं नहीं अभी सर सरकार ने वैसा कुछ कहा नहीं है अभी ऐसी कोई डरने को कोई अफवाह पे यकीन ना करे।
नहीं ऐसी कोई हाँ ऐसी कोई टेंशन नहीं है उनकी कोई गाइडलाइन नहीं है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
हाँ।
तो बाकी खुशी है लिथियम निकला।
बाकी लिथियम दी खुशी है सर कोई ऐसी गल्ल नहीं है कि चलो देश ही फायदा है।
हैं तो आपको सोचो आप, आपको पता पता था कि पत्थर आप तो ऐसे ही फेंकते होंगे एक दूसरे को पहले।
हाँ ये तो ऐसे ही था पहले तो पता ही नहीं था क्या है ये सर्वे तो पहले भी हुए थे।
है? हाँ। हाँ।
उन्नीस सौ अठहत्तर में शायद ये हाँ पहले भी हुआ था कोई कंपनी आई थी फिर वो चले गई थोड़े का थोड़ी देर काम बंद हो गई।
अच्छा। हाँ। जब आपको पता लगा कि ये लिथियम है फिर क्या?
लिथियम तो फिर तो देश के लिए तो ये इसके जो भी उन्होंने बताया कि ये बैटरी वगैरह व्हीकल वगैरह जो भी है गाड़ियाँ वगैरह इनमें बहुत काम आने वाली चीज़ है ये बैटरी वगैरह सारा इसी से वो बनेगी।
हाँ हाँ।
सरकारी तौर उप्पर अनाउंसमेंट होई दी दिल्ली कोला ही सुनी असें तां इद्धर नहीं।
ते केह् चंगी गल्ल ऐ नहीं?
गल्ल तां सुनेआ सरकार वास्ते चंगी ऐ लेकिन जेह्के साढ़े लोकल लोक न उं'दे वास्ते चंगी नहीं ऐ।
ओह् कैह्ली फिर?
ओह् कि जेह्ड़ा साढ़ा इत्थै माड़ी मुट्टी जमीन ऐ निक्कियाँ निक्कियाँ दुकानां न जित्थुआं अस अपना रोजगार पैदा करने आं ओह्दा असेंगी खतरा सेही होआ करदा आने आह्ले दिनें बिच अगर इत्थै लिथियम होग तां असें कुद्धर जाना।
हम्म। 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 नहीं लेकिन फ्ही रोजगार ते बनना मतलब
रोजगार जेह्ड़ा बधग तां रोजगार असेंगी थोह्ड़ा मिलना सारा। ओह् तां सुनने सुनने गी एह् गल्ल आवा दी कि पूरे हिंदुस्तान दे लोकें गी रोजगार मिलना इत्थै।
ओह् ते सरकार ने मतलब कुछ ते कुछ ने करना ना लोकें आस्तै।
ओह् बाद दी गल्ल ऐ साढ़ी सरकार ने केह् करना जेह्के लोक इत्थुआं खाना बदोश होङन उ'नेंगी किस तरीके कन्नै रिहैबिलिटेशन करना ओह् तां बाद दी गल्ल ऐ ना।
हाँ। तुसें तुसें खुशी नहीं हुई?
खुशी बी ऐ असें जी लेकिन इक गै असें अपना ग्रांऽ छुड़ना थोह्ड़ा थोह्ड़ा दुख बी होआ करदा अगर छुड़ना पेआ तो।
हाँ। हम्म ते अगर छोड़ना पेआ ते छड्डी ओड़गे?
देखो गल्ल इ'यां कि सरकार गी अगर कोई इन्ना बेनिफिट होआ करदा देश गी इन्ना बेनिफिट होआ करदा साढ़ा साढ़े इस लिथियम आस्तै इस ग्रां ने इन्ना बेनिफिट देना अगर पब्लिक गी देश वास्ते तो फ्ही अस बी कुर्बानी देने गी त्यार आं कोई ऐसी गल्ल नहीं ऐ।
हाँ। हम्म। ते देश आस्तै करी हाँ। क्या बात है यार।
हैं?
हम्म।
ऐसी कोई गल्ल नहीं ऐ अस कोई इन्ने नहीं ऐ। लेकिन हाँ कि गौरमेंट ने बी साढ़े बारे च पैह्ले नंबर सोचना पौना कि जेह्ड़े लोग इस कम्म आस्तै इन्नी कुर्बानी दे करदे अपने घर बाह्र खेती बाड़ी जमीनां शमीनां।
तुं'दे आस्तै बी कोई चंगी कोई
बिल्कुल साढ़े वास्ते बी कोई स्पैशल केस बनाइयै जेह्का इफैक्टेड लोक होङन उ'नेंगी तां उ'नेंगी कम से कम कोई अच्छी जगह उप्पर सैटल कीता जाए और जित्थै उ'नेंगी रोजगार ऐ रोजगार बी दित्ता जाएगा। साढ़ी मांगां रखङन ओह् बाद च गल्ल ऐ। लेकिन फिलहाल जेह्ड़ा ऐ कि एह् हाई लेवल दी गल्लबात चला करदी साढ़े आह्ली डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बी कोई इन्फॉर्मेशन असें नेईं आई इत्थुआं दा।
चलो ठीक है। नहीं अंकल तुसें ते पैह्ले पता नहीं होना कि लिथियम है तो बट्टे समझियै मतलब सुट्टदे होने पैह्ले।
बिल्कुल जनाब, असें केह् पता क्या है ये।
हैं? तुस केह् करदे हे?
असें बस एह् बट्टे कड्ढी कुड्ढियै बाड़ियें डंगे चाढ़ने, जित्थै बाड़ी त्रोट होवे उत्थै खिच्ची पाना ते मिट्टी पाइयै ते उप्परा मक्कां राह्नियां, कनक राह्नी।
<laughs> नहीं जब से पता लगा कि ये लिथियम है तो फिर ऐसा कुछ किया आपने? नहीं।
कक्ख बी निं साढ़े कम्म दा अज्ज बी निं ऐ, असें केह् करना इसी।
<laughs> हाँ, गल्ल तो सही है। हाँ हाँ।
समझी गल्ल नहीं? एह् तां कोई फैक्ट्री आह्ले बनाई सकदा, लिथियम के उप्पर थोह्ड़ा पेदा।
हमारे तो बट्टे है।
साढ़े पौंदे अज्ज बी बट्टे गै न लिथियम।
हाँ बट्टे ही है लिथियम थोड़ी है।
असें ओह् तां कोई पता निं कुत्थै ऐ।
हाँ। वो पता नहीं केह्ड़े साइंटिस्ट आए उ'नें आखेआ लिथियम साढ़े आस्तै ते बट्टे है।
हाँ लिथियम साढ़े वास्ते अज्ज बी बट्टे गै न, लेकिन थोह्ड़ा डर पाई दे असेंगी, डर पाई दे कि इत्थै पक्का ऐ, ठीक है नी?
स्हेई गल्ल है। और डर है। हाँ।
इत्थै पक्का कुछ ना कुछ मैंह्गी चीज ऐ और उस मैंह्गी चीज सरकार ने कड्ढनी और कड्ढने वास्ते असें लोकें गी जुआड़ना, एह् असें डर पेई गेदा बिच्चा।
हाँ। डर है चलो कोई बात नहीं। निकली आपके गाँव में?
हाँ निकला तो है।
हैं? वैसे आपने टोपी शोपी पहनी मुझे लगा स्मगल आप ही कर रहे हो।
नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है।
<laughs> हाँ, तो ऐसे क्या आपको पता था पहले कि मतलब बट्टे कोई एक्सपेक्टेशन थी कि यार लिथियम निकला आएगा?
नहीं वो क्या बोलते हैं इसको सर्वे हुए थे लेकिन इतना बड़ा नहीं सोचा था कि लिथियम निकलेगा।
हाँ। आपने क्या सोचा था?
हमारे लिए तो ये कोई कंपनी आ जाएगी तो अच्छा रोज़गार मिल जाएगा सभी को और कुछ नहीं।
हाँ अब
अब देखते हैं कहाँ जाना है इधर से कहाँ उठा के फेंकते हैं।
<laughs> नहीं खुश खुश हो रही हो?
कुछ नहीं गाँव छोड़ के जाना पड़ेगा तो फिर खुश कहाँ होंगे।
फिर दुख है। अगर वो छोड़ के ना जाए तो फिर खुश हैं।
जी फिर खुश ही खुश।
तो सलाल के गाँव के लोगों से तो हमने बातचीत कर ली। भाई खुशी तो है क्योंकि लिथियम निकला है पूरे हिंदुस्तान में नाम बन रहा है और लोगों का ये कहना है कि भाई हिंदुस्तान पहले है, अगर हिंदुस्तान को फ़ायदा होता है तो हम सारी ज़मीन देने को तैयार हैं। और आप मेरे इर्द गिर्द भी देख रहे होंगे ये सारा भाई लिथियम है, लिथियम के ऊपर मैं खड़ा हूँ, यहाँ लिथियम है, वहाँ लिथियम है, रियासी में हर जगह लिथियम है। लेकिन गाँव वालों को ये भी डर है कि यार जिस गाँव में इतने सालों से रहे, पले बड़े, वो गांव छोड़ने को थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत तो होगी। तो बस यही है सलाल के गांव वालों का कहना। और आपका क्या कहना है लिथियम के बारे में, सलाल के बारे में, और सरकार को सलाल के गांव के लोगों का किस तरह से रिहेबिलिटेशन करना चाहिए, अपनी राय जो है कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं। फिलहाल मैं लिथियम के ऊपर बैठता हूँ और लिथियम से खेलता हूँ। Signing off now, you guys keep watching the Baklol TV.